Techno I T solution में आपका स्वागत है और मैं आदित्य पंडित। आज आप लोगों को vlookup command के बारे में बताऊँ। vlookup का मतलब पहले समझ लेते हैं। भी से वर्टिकल और लुकअप मतलब देखना। तो वर्टिकल में कोई भी चीज़ आइटम्स को वो सर्च करके अपने को परफेक्ट रिजल्ट देगा। जैसे कि हमने एग्जांपल के तौर पे थोड़े मटेरियल्स लिए हुए और उसके क्वांटिटी यहाँ डाल दिए। ये हमारा स्टॉक है और मैं चाहता हूँ मुझे वन क्लिक में मुझे किसके कितने स्टॉक्स है वो मुझे पता चल जाए, तो वो मैं कैसे देखूंगा। अब यहाँ पे छोटे मटेरियल्स है, बहुत ज़्यादा मटेरियल्स होगा तो बार बार कंट्रोल एफ का कमांड दबा के मुझे देखना पड़ेगा। तो इसके हिसाब से तो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ किस तरीके से वो काम करता है। तो सबसे पहला मैं यहाँ पे आप लोगों को डेटा वैलिडेशन का कमांड बताया था, जहाँ पे ड्रॉप डाउन लिस्ट के बारे में भी बताया था। तो ड्रॉप डाउन लिस्ट किस तरीके से वर्क करता है। तो पहला हम लोग फिर से एक बार ड्रॉप डाउन लिस्ट ले लेता हूँ। ड्रॉप डाउन लिस्ट के लिए डेटा वैलिडेशन, इसके पहले वीडियो में मैंने डिटेल्स में बताया है ड्रॉप डाउन लिस्ट के बारे में। डेटा वैलिडेशन, यहाँ पे एनी वैल्यू को लिस्ट में तैयार कर देंगे। स्क्रीन्स मुझे यहाँ से यहाँ तक का डेटा वैलिडेशन चाहिए तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ इसको और इसको ओके कर देता हूँ। अभी ये जो मैंने सिलेक्ट किया था ये सेल हमारा डेटा वैलिडेशन के लिए तैयार हो गया। अभी यहाँ पे देखिए मैंने सीमेंट, तो सीमेंट आ गया। जो भी मैं आइटम्स है मेरे यहाँ पे सब आइटम्स मुझे यहाँ पे दिखना चालू हो जाएगा। अभी मैं यहाँ पे vlookup का कमांड यूज करता हूँ। तो जब भी हम एक्सेल में यूज करते हैं तो इक्वल टू या प्लस के साइन के साथ हम लोग कमांड यूज कर सकते हैं। माइनस की कमांड के साथ भी कर सकता हूँ, वो रिजल्ट माइनस में जाएगा, इसलिए हम लोग इक्वल टू या प्लस के कमांड से यूज करते हैं। इक्वल टू भी जैसे हमने टाइप किया ऑटोमेटिकली एक्सेल मुझे सजेस्ट कर देता है। VLookup ब्रैकेट ओपन, देखिए यहाँ पे सबसे पहला हुआ मुझे फिर से सजेस्ट कर रहा है lookup वैल्यू। lookup वैल्यू मतलब आपको क्या सर्च करना है, तो मुझे यहाँ से ये वाला सेल में जो भी आइटम रहेगा वो सेल सर्च करना। तो मैं यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लिया। अभी कोमा table array मतलब आपको कितना बड़ा एरिया देना है, तो मैं टेबल एरे में मुझे इस एरिया का पूरा सर्च चाहिए, हो गया। सेकंड है कॉलम इंडेक्स नंबर, मतलब ये जो मटेरियल मिलेगा इसके बाद कॉलम का मटेरियल का नंबर्स कितने नंबर्स पे है। तो ये मेरा फर्स्ट रो है, यहाँ पे मुझे वो मटेरियल का लिस्ट है और इसके बाद मुझे सेकंड नंबर का आइटम का रिजल्ट चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कॉमा करके दो, column index number two, first one and second two.
यहाँ पे आपके पास TRUE या FALSE, TRUE मतलब अप्रॉक्स मैच और FALSE मतलब एग्जैक्ट मैच। तो मुझे एग्जैक्ट मैच चाहिए तो मैं यहाँ पे FALSE दे देता हूँ। आप लोगों को TRUE के भी आप लोगों को दूसरे वीडियो में बताऊंगा TRUE किस तरीके से काम करता है, FALSE तो देखिए पाँच सौ स्क्वायर फुट आ गया। यहाँ पे जैसे ही मैं अभी मटेरियल्स का चेंज करूंगा नेल्स, तो नेल्स है टू थाउजेंड के जी, तो नेल्स का रिजल्ट मुझे दे दिया। तो मैं इसीलिए यहाँ से देख सकता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल रहा तो भी मैं यहाँ पे देख सकता हूँ जो उस आइटम्स का यहाँ पे कितना क्वांटिटी है। यहाँ तक कि और एक हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं, यदि आपका यहाँ पे देना है देखना है तो यहाँ पे और एक इंसर्ट आइटम हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। और हम ये भी पता कर सकते हैं इसका अलग से आपको और एक यदि रो बढ़ाना है और रो में आपको कुछ भी डालना है, जो ये सप्लायर कौन है, तो ये ए बी सी है, ये बी सी डी है मान लीजिए, ये सप्लायर्स, मैं इसको सप्लायर्स के ऐसे नाम डाल देता हूँ फिलहाल। तो कौन सप्लायर्स ने ये मुझे सप्लाई दिया है तो ये भी मुझे यहाँ से पता चल जाएगा, जो इसके सप्लायर्स कौन है। अभी यहाँ पे सेम शटरिंग मटेरियल का सप्लायर कौन है, तो मैं और एक जाऊंगा यहाँ पे और एक कमांड दूंगा यहाँ पे फिर से equal to V lookup command चालू, फिर से ब्रैकेट ओपन lookup वैल्यू, तो lookup वैल्यू मेरा क्या रहेगा अभी यही रहेगा, इसके अकॉर्डिंगली मुझे रिजल्ट चाहिए, comma table array, तो अभी टेबल एरे मेरा बड़ा हो जाएगा क्योंकि मुझे अभी थर्ड रो पे ट्रैक करना है, मेरा सप्लायर का लिस्ट तैयार करना है, इस कौन सप्लायर था, comma कॉलम इंडेक्स नंबर, अभी कॉलम इंडेक्स नंबर पहला था मेरा दो, क्योंकि दूसरा नंबर का रिजल्ट चाहिए था, अभी इस सेल में मुझे तीसरा नंबर का रिजल्ट चाहिए, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो कॉलम इंडेक्स नंबर हम देंगे थ्री, क्योंकि ये फर्स्ट है, यहाँ पे मटेरियल का लिस्ट है, उसके बाद सेकंड नंबर पे ये ये दो दिया तो इसका रिजल्ट आता था बी वाले सेल का, तो मुझे भी सप्लायर चाहिए तो सी है सप्लायर में, तो इसलिए थ्री डाल दिया, comma FALSE, जैसे कि मैंने बोला अप्रॉक्स एग्जैक्ट मैच चाहिए मुझे, तो मैंने FALSE का कमांड दूंगा और इसको ब्रैकेट को क्लोज, ओके। तो देखिए मुझे यहाँ पे सप्लायर्स का नाम भी आ गया। जैसे यहाँ पे मटेरियल चेंज करेंगे आप तो आपको यहाँ पे सप्लायर्स के नाम भी बदल जाएंगे थोड़े। सेंड में हमने एक सप्लायर का नाम डालता और यहाँ पे आ गया ये तीन सौ फीट स्क्वायर फुट। तो मुझे इजीली हर चीज़ का रिजल्ट वर्टिकल वर्टिकल्स में जितने भी रहते हैं उसका मुझे एग्जैक्ट रिजल्ट यहाँ पे मिल जाता है और बहुत ही यूजफुल है। यदि हम आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना ना भूलें। Thank you.